SMZ News, खबर नहीं, आपकी आवार करोना के इलाज और वैक्सीन के नाम पर मरीजों के खून को डार्क नेट पर बेचा जा रहा है अस्टेलियन नैशनल यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है डार्क नेट पर मौजूद सेलर अलग-अलग देशों में शौपिंग करके विदेशों में डिलवरी करा रहे है डेली मेल की रिपोर्ट के मताविक जिन्दगी भर के लिए करोना से इम्यून बनाने के दावे के साथ करोना मरीजों के ब्लड को लाखों रुपे में बेचा जा रहा है एक लिटर ब्लड का दाम 10 लाख रुपे तक रखा गया है हाला कि बेट के साथ अवैद रूप से PPE, मास्क, टेस्ट किट सहित अन्य समान भी उचे दामों पर बेचे जा रहे है आस्टेलिया की नैशनल यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के मताबिक कम से कम 12 अलग-अलग डाकनेट मार्केट पर ये समान बेचे जा रहे है डाकनेट पर ऐसा दावा किया जा रहा है कि दुनिया भर में कुरोना का इलाज कर रहे डॉक्टर्स के जरिये PPE और अन्य समान हासल किये गई है बेचने वाले इन समानों को अलग-अलग देशों में डिलिवरी कराने को भी तयार है ज्यादा तर ऐसे प्रोडक्ट अमेरिका से जबकि कुछ प्रोडक्ट यूरो ब्रिटेन और आस्टेलिया से शिपिंग के लिए मौजूद थे कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों के प्लाजमा के जरिये अन्य मरीजों के इला से जुड़ी कुछ रिपोर्ट सामने आई है लेकिन प्लाजमा थेरेपी के खत्रे भी है और इससे लोगों की जान भी जा सकती है फिलहाल डॉक्टर प्रियोक के तौर पर कुछ खास परिसिती में ही इस थेरेपी को अजमा रहे है प्रमुक रिसर्च रोड ब्रॉड हर्स्ट ने कहा है कि महमारी के वक्त कुछ लोग अपराधिक तरीके से कमाई की कोशिश कर रहे है आने वाले दिनों में ये बढ़ सकता है इसलिए कड़ी मॉनिटरिंग की जरूरत है ताकि इसे बंद किया जा सके रोड ब्रॉड हर्स्ट ने कहा हमने पाया कि अस्वरक्षित वैक्सीन और एंटिवारल दवायों भी डाक नेट पर लोगों को बेची जा रहे है भारी मात्रा में PPE की भी बिक्री हो रही है क्योंकि बाजार में इसकी कमी बनी हुई है वहीं Australian Institute of Criminology के जिप्टी डारेक्टर रिंक ब्राउन ने कहा कि इन चीजों की बिक्री से लोगों के स्वास्थ को गंभीर खत्रा है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जरूर हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंसके